कि मैथमेटिक्स के 100 क्वेश्चन होंगे, फिर 30 होंगे, फिर 8 होंगे और टोटल मिलाकर 138। मतलब यह है कि जो 100 क्वेश्चन होंगे वो ऑब्जेक्टिव होंगे, जिसमें से आपको 50 बनाना है। 30 क्वेश्चन जो होंगे वो शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन होंगे, मतलब 2 नंबर का क्वेश्चन होगा जिसमें से आपको 15 बनाना है। और 8 जो क्वेश्चन है वो लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन है, जिसमें से आपको 4 ही क्वेश्चन बनाना है। यहाँ पर आपको 15 मिनट पहले दिया जाएगा क्वेश्चन, ये इस इंस्ट्रक्शन को पढ़ने के लिए, ठीक है। तो आपको ध्यानपूर्वक इस हर क्वेश्चन का इंस्ट्रक्शन आपको पढ़नी है, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Objective Question हमारा जो है बिहार बोर्ड की Class 10th की है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम के व्यू से हैं, ठीक है। तो 100 objective Question होगा जिसमें से हमें केवल 50 ही बनाना है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव में भी आपको चॉइस मिल गया है, दो ऑब्जेक्टिव में से एक ही आपको देना है, ठीक है। तो 100 में से 50 देना है। पहला क्वेश्चन है, देखिए हिंदी में भी दिया है क्वेश्चन और इंग्लिश में भी दिया है, ठीक है। तो इंग्लिश वाले घबरा नहीं जाएंगे कि हमको हिंदी में लिखना है या फिर या हिंदी में ही क्वेश्चन पेपर आएगा, बिल्कुल नहीं, दोनों मीडियम में क्वेश्चन आएगी, ठीक है। कोई टेंशन लेने की या चिंता होने की कोई बात नहीं है। जो हिंदी मीडियम से पढ़ते हैं हिंदी में अपना टिक आउट कर लेंगे, जो इंग्लिश मीडियम से पढ़ते हैं इंग्लिश वाला में, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, in the form P by Q where P and Q are integers और Q don't equal to zero, zero point four one पे बार लगाया है, कैन बी एक्सप्रेस। इन्हें एक्सप्रेस करना है पी बाई क्यू के फॉर्म में। तो कौन सा ऑप्शन होगा? आपके पास 4 ऑप्शन है, ठीक है। तो हमने बताया था आप लोगों को कि 0.41 पे जब बार है तो बार को मैं क्या करूँगा, सब हटा दूंगा। उसके बाद कितने अंक पे बार है, तो 2 अंक पे है तो 2 9 लगा देंगे, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ऐसा कौन दे रहा है, तो बी दे रहा है, ठीक है। नेक्स्ट जो है, निम्नलिखित में कौन सा अपरिमेय संख्या है? अपरिमेय संख्या को इंग्लिश में हम लोग इरेशनल नंबर कहते हैं, ठीक है। इसमें से कौन सा इरेशनल नंबर है? तो देखिए ये तो हमारा रूट नाइन बाहर निकलेगा थ्री, तो ये हमारा परिमेय संख्या बन जाएगी। रूट सोलह ये बाहर निकलेगा तो फोर हो जाएगा। ये रूट एट बाहर निकाल सकते हैं तो इसको टू रूट टू कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। और ये ट्वेंटी फाइव जो है परफेक्ट स्क्वायर ये फाइव हो जाएगी, तो ये रूट के अंदर ही रह गए। तो ये जो रूट के अंदर जो नंबर होते हैं जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होते हैं वही आपका इरेशनल नंबर होते हैं, वही आपका अपरिमेय संख्या होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है तीसरा क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है, बोला है कि बहुपद, बहुपद को इंग्लिश में कहते हैं पोलिनोमियल, ठीक है। बोला है जीरो ऑफ द पोलिनोमियल, मतलब इसकी जीरो निकाल देंगे, मतलब जीरो को हिंदी में कहते हैं शून्यांक, ठीक है। तो जीरो कैसे निकालेंगे, तो इसको जीरो के बराबर कर लीजिएगा, six x minus twenty one equal to zero, तो six x equal to twenty one को हम उधर ट्रांसफर करेंगे तो ट्वेंटी वन, और सिक्स इसके नीचे डिवाइड करेगी तो ट्वेंटी वन अपन में सिक्स, और थ्री से हम क्या करेंगे, कैंसिल आउट करेंगे तो सेवन अपन में कितना हो जाएगा, टू। तो आपका कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है, जो थ्री से इसको कैंसिल आउट करने पर सेवन अपॉइंट टू बना दी तो ए नंबर हो जाएगा, ठीक है।
<clears throat> नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है, बहुपद x square minus ten x plus twenty five का घात क्या है? घात को इंग्लिश में कहा जाता है डिग्री, ठीक है। तो इस पॉलिनोमियल का डिग्री आपको बता देना, तो याद रखना है कि वेरिएबल का जो ज़्यादा पावर होता है वही डिग्री डिसाइड करती है कि हम डिग्री देंगे, ठीक है। कौन जो जिसकी पावर ज़्यादा होती है, तो यहाँ एक एक्स की पावर वन है, यहाँ एक्स की पावर टू है, तो ज़्यादा पावर इसके पास है, तो इसलिए इसका डिग्री कितना हो जाएगा टू। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, option number B. Five number question में बोला है कि निम्नलिखित में कौन द्विघात समीकरण है। अच्छा, द्विघात समीकरण को इंग्लिश में कहा जाता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। तो नीचे दिया गया में कौन सा क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाती है, तो हम जानते हैं कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जनरल फॉर्म होता है ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी। आपको पता होना चाहिए इक्वल टू जीरो। आपको पता होना चाहिए कि ए का जो मान होगा जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। ये जनरल फॉर्म होती है किसकी, क्वाड्रेटिक इक्वेशन की, यानी द्विघात समीकरण की, और जो इसके फॉर्म में होगा वही आपका द्विघात इक्वेशन बनेगा। तो देखिए ये एक्स जो है रूट के अंदर है, तो ये ऐसे ही नहीं हो पाएगा। और यहाँ देखें एक्स माइनस वन का whole cube equal to x square. आप सोचिएगा यहाँ एक्स स्क्वायर है और यहाँ नहीं, यहाँ देखिए एक्स पावर वन है, लेकिन हम जब इसको एक्सपेंड करेंगे तो एक्स पावर थ्री हो जाएगा। तो यहाँ रखना है, यहाँ एक्स पावर थ्री हो गई, हम एक्स पावर टू चाहिए तो ज़्यादा हो गया, इसलिए ये भी नहीं हो पाएगा। यहाँ देखिए ये एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर है, जब मैं इसको एक्सपेंशन करूँगा तो x square plus one plus का टू एक्स इक्वल टू, यहाँ लिखेंगे टू एक्स प्लस का टू, ठीक है। तो ये जो है x की पावर टू है, यानी यही आपका द्विघात समीकरण बनाएगी। और यहाँ x plus one का होल क्यूब है, यानी ये भी नहीं बना पाएगी क्योंकि ये x की पावर तीन हो जाएगा, ये पावर ज़्यादा हो गई दो से। तो द्विघात समीकरण में याद रखना है बच्चों कि द्विघात समीकरण में पावर टू ही होनी चाहिए, ठीक है। पावर कितना होना चाहिए, टू ही होनी चाहिए। तो इसलिए आपका जो ऑप्शन नंबर होगा वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट जो हमारा सवाल है, सवाल नंबर सिक्स में, यदि m तथा n अभाज्य संख्या है तो m की पावर n, m की पावर थ्री एन स्क्वायर और m के पावर टू एन स्क्वायर का क्रमश का मौसा होगा। मौसा को देखिए, मौसा को ही, ये तो हिंदी वर्ड है, इसको इंग्लिश में हम लोग कहते हैं एच सी एफ, ठीक है। इसका क्या करना है, एलसीएम निकाल देना है। ये देखिए ये सीबीएसई वाले में ज़्यादातर हमने देखा है, लेकिन खैर कोई बात नहीं। इसका एचसीएफ कैसे निकालेंगे, देखिए एचसीएफ निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, m की पावर थ्री है और एन स्क्वायर है, दूसरे, दूसरा है एम स्क्वायर एन स्क्वायर। तो यहाँ देखिए यहाँ m की पावर थ्री है, यहाँ m के पावर टू है, दोनों में m है, तो कम पावर किसके पास है, इसके पास है, तो वो निकाल लेंगे एम स्क्वायर। यहाँ एन स्क्वायर है, यहाँ एन स्क्वायर है, दोनों में एन है, और दूसरी बात दोनों की पावर सेम है, तो एन स्क्वायर को भी ले लेंगे, तो ये हमारा एच हो जाएगी। तो ये ऐसा ऑप्शन आपको कौन सा दे रहा है, सी दे रहा है, ठीक है। अगर मैं इसका एलसीएम निकालना चाहूँगा तो एलसीएम देखिए कैसे निकालते हैं, दोनों में m है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। ज़्यादा पावर किसके पास है, इसके पास है, तो जो ज़्यादा पावर होगा वो उसको निकाल देंगे। फिर एन स्क्वायर दोनों में है तो एन स्क्वायर को भी निकाल देंगे। तो देखिए एलसीएम में ज़्यादा पावर को निकाला जाता है और एचसीएफ के केस में कम पावर को बाहर निकाली जाती है, इसलिए आपका ये आंसर हो जाएगा। और एलसीएम पूछता है तो ये आपका आंसर हो जाता है, मतलब ये आपका क्या बन जाएगा, एलसीएम बन जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा सेवन, बोला है कि यदि ए और 18 का लौसा 36 है, मतलब लौसा का मतलब होता है एलसीएम, ठीक है, यहाँ लिखा भी होगा इंग्लिश में भी, LCM of A and eighteen is thirty six and HCF of A and A is A and अठारह इज़ टू। हाँ, मतलब ये है कि ए और 18 का जो एलसीएम है वो 36 है, ए और 18 का जो एचसीएफ है वो 2 है। तो हम एक फार्मूला जानते हैं, टेंथ क्लास में जानते हैं क्या, कि product of two number, product of two number is equal to LCM into HCF. दोनों नंबर का एलसीएम और दोनों नंबर उसी नंबर का एचसीएफ भी निकालकर इनको प्रोडक्ट करिए या इनको प्रोडक्ट करिए, दोनों बराबर होते हैं, ठीक है। तो चलिए आते हैं प्रोडक्ट ऑफ दोनों, कौन कौन नंबर है, एक ए है और दूसरा एक 18 है, तो इन दोनों को मैं प्रोडक्ट करूंगा। और देखिए एलसीएम कितना है, ये हमारा एलसीएम है, ठीक है, तो एलसीएम कितना है 36 और एचसीएफ कितना है 2, ठीक है। तो अब मैं 18 से इसको क्या कर दूंगा, डिवाइड कर दूंगा, तो टू टू जा कितना हो जाएगा 4, तो ए का मान कितना आ जाएगा 4, तो ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगी, ठीक है। एट नंबर बोला है कि दो अपरिमेय संख्या यानी two plus root three and two minus root three का गुणनफल है, गुणनफल को इंग्लिश में कहते हैं प्रोडक्ट, ठीक है। यहाँ ये दिया भी है the product of two number is क्या होगा, रेशनल, इरेशनल या कौन। देखिए पहली बात यह है कि मैं इन दोनों को पहले प्रोडक्ट करूंगा। देखिए बगैर प्रोडक्ट की आप डिसाइड नहीं कर सकते, ऐसे आप बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तेरे के यहाँ पर रूट थ्री आ गया तो मान लो ना इरेशनल, नहीं, इन दोनों को प्रोडक्ट करिएगा, हो सके प्रोडक्ट करने पर कोई नया चीज़ बन जाए। तो देखिएगा टू प्लस रूट थ्री फिर माइनस प्रोडक्ट करना है ना, तो टू प्लस इसको ब्रैकेट में कर लेंगे, फिर इंटू देंगे, इंटू देंगे, ठीक है, टू माइनस रूट थ्री, तो ये बन गया ए प्लस बी और ए माइनस बी। आप जानते हैं formula A plus B A minus B equal to होता है A square minus B square, हम जानते हैं। तो देखिए एक जगह पर टू है तो टू का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा फोर, फिर माइनस देकर रूट तीन का स्क्वायर करेंगे तो रूट तीन, देखिए हमेशा याद रखना है कि जब हम रूट तीन का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा तीन, रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा फाइव, ठीक है, उसी तरह से रूट तीन का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा तीन, ठीक है। अच्छा ये बताओ फोर में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना हो गया वन, तो वन आपका क्या होगा रेशनल बन जाएगा, ठीक है। तो इसलिए जो आपका ऑप्शन बनेगा इसका वो हो जाएगा रेशनल नंबर, ठीक है। चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ बोला है कि द्विघात बहुपद x square plus x minus बीस का शून्य का निकालिए, मतलब इसका जीरोज निकाल देना है, ठीक है। तो यहाँ इंग्लिश में भी क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन ये है कि the zeros of the polynomial x square plus का एक्स माइनस का बीस, इसका क्या करना है, जीरोज निकाल। देखिए इसे बनाने के लिए मैं आपको दो तरीका बताऊंगा। पहला कि हम जो पहले से सीख कर आए, आइए यहाँ समझ लेते हैं। एक्स स्क्वायर इस यहाँ पर वन है तो प्लस वन एक्स माइनस का बीस, नहीं रहेगा वन हम अपने से दे देंगे। एक्स स्क्वायर यहाँ देखिए वन है तो मैं क्या करूँगा, इसे वन को तोड़ कर लिख सकता हूँ। कितना लिख सकता हूँ, तो फाइव एक्स माइनस का फोर एक्स लिख सकते हैं। पाँच में से चार घटाएंगे तो वन आ जाएगा और इन दोनों का प्रोडक्ट माइनस बीस आएगा, माइनस बीस। अब इसमें से हम क्या करेंगे, एक्स को कॉमन करेंगे तो एक्स प्लस का फाइव, यहाँ इसमें से माइनस फोर को कॉमन करेंगे तो एक्स प्लस का फाइव, ये हो जाएगा एक्स प्लस का फाइव फिर एक्स माइनस का फोर, ठीक है। अब इसको मैं जीरो के बराबर कर लूँगा, ठीक है। यहाँ से एक्स का वैल्यू निकल कर आएगा माइनस का फाइव, दूसरा फोर, तो ये कौन सा ऑप्शन बन जाएगा, माइनस फाइव और माइनस फाइव और फोर कौन सा दे रहा है, ये वाला दे रहा है। यहाँ सवाल ये है, ठीक है, हमारा आंसर कौन कौन सा बन जाएगा, सी। दूसरा तरीका यह है कि आप क्या करिएगा, एक्स, ये सारी एक्स की ही मान है, एक्स का वैल्यू उठाकर इसमें रख दीजिएगा, जो सेटिस्फाई करेगी वही आंसर बन जाएगी। जैसे माइनस फाइव, माइनस फाइव को हम इसमें पुट करेंगे तो माइनस फाइव का स्क्वायर फिर प्लस एक्स जगह पर माइनस फाइव फिर माइनस का ट्वेंटी, तो ये माइनस फाइव के स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव प्लस का फिर प्लस माइनस माइनस फाइव और ये माइनस का ट्वेंटी, इन दोनों को ऐड करेंगे तो पच्चीस माइनस का, इन दोनों को ऐड करेंगे तो माइनस का पच्चीस, ये हो जाएगा जीरो। यानी जो वैल्यू उठाकर इसको जीरो बना देगी वो आंसर बन जाएगी। तो हमने तो एक ये तरीका है कि हम पहले से जानते थे, फैक्टराइज करके निकाल लेंगे, गुणनखंड करके निकाल लेंगे। तो आप अगर पहले जानते हैं तो निकाल सकते हैं, नहीं जानते हैं तो सेटिस्फाई करा दीजिएगा, ठीक है। छोड़ना एक भी क्वेश्चन नहीं है, पचासों का पचासों आपको बना कर आना है, इसलिए आपका सी नंबर का हो जाएगा आंसर सही करें <clears throat> सही हो जाएगा। नंबर क्वेश्चन नंबर टेन बोला है कि यदि किसी द्विघात बहुपद का, ये द्विघात बहुपद के शून्य अल्फा अल्फा कॉमा बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान निकाल देना है, यानी कि अल्फा प्लस बीटा का देखें ये जो है अल्फा प्लस बीटा ये शून्यांक है, मतलब रूट्स है, ये क्या है जी, रूट्स है, मतलब जीरोज भी बोल सकते हैं। हम जानते हैं कि अल्फा प्लस बीटा का जो वैल्यू होता है माइनस बी बाई ए होता है, ठीक है, और ये माइनस हो गया, और ये बी कहाँ होता है तो यहाँ होता है, एक्स से जो गुणा करते हैं साइन के साथ लीजिएगा, ठीक है। तो बी कितना है, पाँच है, प्लस में तो खैर वाई ले लिया, ए का वैल्यू कितना है दो, तो आपका कितना हो जाएगा माइनस फाइव बाई टू, तो माइनस फाइव बाई टू कौन सा option number, minus B number.
ग्यारह में क्या बोला है, if alpha and beta are the zeros of the polynomial then one by alpha plus one by beta का वैल्यू निकाल देनी है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहली बात कि पहले हम लोग इसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे कि ये आ रहा क्या है, कैसा एक्सप्रेशन बन रहा है। तो one upon alpha plus one upon beta, हम क्या करेंगे, इन दोनों का पहले एलसीएम निकालेंगे तो अल्फ़ा इंटू बीटा मिलेगा, और ये अल्फ़ा जो है इसे अल्फ़ा को कैंसिल करेगा तो बीटा मिलेगा, बीटा वन को मल्टीप्लाई करेगा तो हो जाएगा केवल बीटा, फिर प्लस ये बीटा जो है बीटा को कैंसिल करेगा तो कौन मिलेगा, अल्फ़ा, अल्फ़ा वन को मल्टीप्लाई करेगा तो अल्फ़ा, ये हो गया अल्फ़ा प्लस बीटा, नीचे अल्फ़ा इंटू बीटा। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, अल्फ़ा प्लस बीटा की वैल्यू निकाल लेंगे, तो alpha plus beta equal to क्या हो गया, यहाँ देखिए फोर है, और सबसे पहली बात हमारा फार्मूला होता है माइनस बी अपॉन का ए, ठीक है, तो हम माइनस लगा देंगे, यहाँ बी जो है प्लस में है तो इसे हम उतार देंगे, ठीक है। ए का वैल्यू कितना है, यहाँ पर वन है, कुछ नहीं रहेगा तो क्या समझेंगे वन, नीचे वन, और फिर अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू क्या होता है, सी बटा ए होता है, ठीक है। तो सी हमारा कौन सा होता है, कांस्टेंट नंबर, कांस्टेंट नंबर कितना है वन, वन यानी वन अपॉन में ए का वैल्यू कितना है वन, तो अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू केवल वन हो जाएगी, और अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू हो जाएगा माइनस फोर, ठीक है, वन तो हर नंबर के नीचे होता है। तो हम क्या करेंगे, अल्फा प्लस बीटा हो या बीटा प्लस अल्फा, हेने से कान पकड़े चाहे होने से कान पकड़िए, दोनों क्या है सेम है एडिशन के केस में, ठीक है। तो अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू हो जाएगा minus four, alpha into beta का वैल्यू कितना हो जाएगा, अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू वन, तो फाइनल आंसर हो गया कितना माइनस फोर। तो यहाँ देखिए पहला ऑप्शन में है दो, दूसरा ऑप्शन में है चार, हमें चाहिए माइनस चार, ठीक है, तो माइनस चार दो कहीं दूसरे ऑप्शन में दिया होगा, तो ऑप्शन नंबर सी में दिया है, ऑप्शन नंबर सी में दिया है माइनस चार, तो इसलिए माइनस चार आंसर हो जाएगी। यहाँ देखिए बोला है ये if the sum and the product of roots of the equation, देखिए इसका जो रूट्स हैं आर इक्वल, कहने का मतलब है सम और प्रोडक्ट। तो देखिए यानी कहना क्या चाहता है, अल्फा प्लस बीटा ये हो गया सम, मान लेते हैं इसका रूट्स अल्फा बीटा है, रूट्स क्या है अल्फा बीटा है, तो इसका सम अल्फा प्लस बीटा, और इसका प्रोडक्ट की बात करेंगे तो अल्फा इंटू बीटा, और बोला है कि सम और प्रोडक्ट आपस में बराबर है, जब बराबर है तो के का मान निकाल लीजिए। तो हम जानते हैं अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू होता है माइनस बी बाई ए, और देखिए अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू क्या होता है सी बाई ए, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, यहाँ से ए से ए को कैंसिल करा देंगे, तो यहाँ हो जाएगा माइनस बी इक्वल टू का सी। अब इस केस में आइए, माइनस को हम ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है, बी हमारा कितना है प्लस सिक्स, ठीक है। अब यहाँ सी का वैल्यू कितना है नाइन के, ये देखिए ये कांस्टेंट नंबर है, इसी को हम सी कहेंगे नाइन के, ठीक है। अब क्या करेंगे, नाइन को नीचे भेज देंगे, तो माइनस सिक्स अपन में नाइन इक्वल टू का के। ज़रा बताइएगा कि कैंसिल आउट होकर क्या होगा, थ्री से कैंसिल करेंगे माइनस टू, और ये थ्री से कैंसिल होता है थ्री, तो के का मान माइनस टू अपन थ्री, तो कौन सा दिया है यानी बी दे दिया है माइनस टू अपन थ्री।
टेन नंबर सवाल में है, यदि x का मान वन है दोनों समीकरण में, तो दोनों समीकरण का मूल हो तो a into B का मान निकाल देना है। If x equal to one is the root of the root of both the equation, देखिए ये भी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ये भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो a into B का मान निकाल देनी है। देखिए जब x का वैल्यू वन दिया है और ये रूट है तो रूट इसको सेटिस्फाई करा दो, मतलब उठाकर उसमें पुट कर दो। तो a देखो जहाँ x है जगह हम क्या पुट करेंगे वन, तो यहाँ यहाँ क्या पुट करेंगे वन का स्क्वायर, फिर प्लस एक जगह पर क्या रखेंगे वन, फिर प्लस ए इक्वल टू का ज़ीरो। वन के स्क्वायर कितना होता है वन, तो क्या हो जाएगा वन प्लस वन मिलाकर टू, तो ए का मान आ जाएगा माइनस का टू, क्योंकि ये टू हो गया और टू को हम उधर भेजेंगे तो ए का मान माइनस टू। फिर इसमें रखेंगे हम वन, ठीक है, इधर रख रहे हैं हम, तो b फिर वन का स्क्वायर, फिर प्लस का b इंटू में फिर वन, फिर प्लस का थ्री इक्वल टू का ज़ीरो, ठीक है। तो ये हो जाएगा b, वन का स्क्वायर तो वन ही होगा b, फिर प्लस b में वन से गुणा करो तो b होगा, फिर प्लस थ्री इक्वल टू का ज़ीरो। अब हम क्या करेंगे b और b को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा टू बी, और थ्री को उधर भेज दीजिए तो हो जाएगा माइनस का थ्री, तो b का वैल्यू हो गया माइनस थ्री बाई टू। अब आपको क्या चाहिए, प्रोडक्ट चाहिए, यानी a इंटू बी चाहिए। क्या चाहिए, a इंटू बी, यहाँ पर ए इंटू बी बोला है नो, तो a का मान आया है माइनस का टू और b का मान आया है माइनस का थ्री अपॉन में टू। देखिए बच्चों यहाँ माइनस जो है दोनों में है, इसलिए सावधानी पूर्वक बनाइएगा, अगर एक भी मिस्टेक कर दिए आपका ऑप्शन गलत आ जाएगा। तो ये हम क्या करेंगे टू से टू को कैंसिल करा दिए, तो ये होगा माइनस वन इंटू माइनस का थ्री, इनको प्रोडक्ट करेंगे तो प्लस का थ्री आ जाएगा, ठीक है। अगर आप माइनस को छोड़ दीजिएगा, मान लेते आप माइनस को छोड़ देते हैं तो देखिए एक ऑप्शन में माइनस थ्री भी है, तो तुरंत गलत आप मार दीजिएगा, और जब आप बनेंगे उस वक्त लगा कि नहीं मेरा ये सही है सही है, इसलिए इसको टिक आउट करके आगे बढ़ जाइएगा, ठीक है। इसलिए इसको ध्यानपूर्वक सही तरीका से एक एक स्टेप समझ कर बनाना है, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, इतना याद रखना है। फोर्टीन नंबर में बोला है कि टू के power x plus y is equal to फिर टू के power x minus y is equal to two के पावर टू अपॉन थ्री, तो y का मान निकाल देनी है। और ये देखिए चार ऑप्शन भी है। यहाँ देखिए सबसे पहली बात यह है कि इन दोनों को मैं इक्वल कर लेता हूँ। देखिए दो दो सब में है, ठीक है, दो इक्वेशन है, इसमें हम किसी एक को बराबर लिख सकते हैं। तो टू के power x plus y is equal to two के पावर एक्स माइनस का वाई। थ्योरी में हम लोगों ने देखिए एक्सपोनेंट का क्वेश्चन है, थ्योरी में मैंने बच्चों को पढ़ाया था कि जब बेस दोनों तरफ सेम है और ये इक्वल वैल्यू है, इक्वेशन भी है, दोनों तरफ बेस इक्वल है, तो पावर को भी हम इक्वल करेंगे। तो x प्लस का y is equal to x minus का y, और ये देखिए ये जो x है इधर आकर माइनस हो जाएगी इस x से, तो x माइनस का y, ठीक है, सॉरी x माइनस का x, ये x इधर आकर माइनस हो जाएगी, इक्वल टू ये y उधर जाकर माइनस बन जाएगा, ठीक है। तो ये माइनस वाई ये प्लस है तो माइनस वाई, ये y इधर आकर माइनस वाई हो गई। ये x में से x को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है, इज इक्वल टू ये हो गया माइनस का टू वाई, और इसको नीचे भेजेंगे तो ज़ीरो अपॉन माइनस का टू इक्वल टू का वाई, तो फाइनल में ये ज़ीरो हो गया, ठीक है। तो y का मान हमारा क्या हो गया ज़ीरो, y का मान हमारा क्या आ गया ज़ीरो। तो अब ऑप्शन नंबर ए में है two upon three, option number B में है वन अपन टू, और ऑप्शन नंबर सी में हमारा जीरो आ जाओ बच्चा, जीरो, हाँ तो जीरो है, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो सवाल है fifteen number, cos theta into cosec theta क्या होता है। अब ये तो फार्मूला आप जानते भी हैं, cos theta into cosec theta को हम लिख सकते हैं वन अपन में साइन थीटा। अब ये हो गया कॉस में वन से मल्टीप्लाई करिए तो क्या हो जाएगा कॉस थीटा अपॉन में साइन थीटा, तो cos theta by sine theta क्या हो जाता है कॉट थीटा। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो ये ऑप्शन बी। देखिए टेन थीटा होता है साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा, ठीक है। ये कंफ्यूज मत हो जाना, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, छोटे छोटे चीज़ें गलती कर कर आते हैं, इसलिए बहुत सारी क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करिए ताकि आपको कॉन्फिडेंस पैदा हो जाए। सिक्सटीन नंबर में बोला है if zeros of the polynomial x square plus x minus b be reciprocal. Reciprocal का मतलब होता है उल्टा। अगर मान लेते इसका जीरोज एक अल्फा है तो दूसरा होगा वन अपन अल्फा, उल्टा मतलब इसका रेसिप्रोकल मतलब इसको पलट देना है, ठीक है। तो <clears throat> अगर एक अल्फा है तो दूसरा वन अपन अल्फा, कोई करना नहीं सर हम बीटा लेंगे तो ले लो ना, एक बीटा लो तो दूसरा वन अपन बीटा कर देना है क्योंकि रेसिप्रोकल है। तब कह रहा है तब बी का मान निकाल देंगे, तो आइए समझते हैं, ठीक है। तो चलिए एक दोनों का हम प्रोडक्ट कर दें, ये दोनों हमारा क्या बन जाएंगे, शून्यांक बन जाएंगे, रूट्स बन जाएंगे, ठीक है। तो इन दोनों का हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट करेंगे, तो alpha into one by alpha, ये हो गया प्रोडक्ट ऑफ जीरो, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ जीरो शून्यांकों का गुणनखंड ऐसी गुणनफल, तो क्या होता है minus C by A, C by A होता है, केवल सी बाई ए। तो ये अल्फा से अल्फा हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो हो जाएगा वन, और सी का वैल्यू कितना है माइनस बी अपॉन में, और ये थे ये ए है, ए कितना है हमारा वन है, एक्स स्क्वायर से जो गुणा करता है वही हमारा ए होता है, तो यहाँ वन, इसे से गुणा करा दो, इसे से गुणा कराएंगे तो केवल वन इक्वल टू माइनस का बी, माइनस इधर भेज दो, माइनस वन इक्वल टू का बी, तो बी का मान हो जाएगा माइनस वन, यानी सी आंसर हो जाएगी।
<clears throat> सेवनटीन में बोला है यदि समीकरण A x square plus B x plus C के मूल समान हो तो प्रत्येक मूल का मान निकालिए। इंग्लिश में उसका ऐसे बोला है कि roots equal root then the value of each roots. देखिए जब रूट्स इक्वल होंगे तो हमारा जो डिस्क्रिमिनेंट होता है वह क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। बी स्क्वायर माइनस का four A C is equal to zero. कब? जब इक्वल रूट्स होगा तब, जब समान मूल होगा तब B square minus four A C होगा, ठीक है। X equal to minus B plus minus under root में बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी होता है बच्चों, ठीक है, अपन में टू ए, ठीक है। और B square minus four A C ये जीरो हो जाएगा तो एक्स का वैल्यू हो जाएगा माइनस बी अपन में टू ए, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा माइनस बी अपन में टू ए, यानी बी नंबर ऑप्शन हो जाएगी। Minus B upon two A में कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? देखिए जब रूट्स आपका इक्वल होगा तो minus B upon two A हो जाएगी, ठीक है। याद रखना है क्योंकि ये फार्मूला से आपको निकला है, एक्स इक्वल टू होता है minus B plus minus B square minus four C upon में टू ए, और यही वैल्यू आपको क्या बन गई, जीरो हो गई, ठीक है। ये वैल्यू आपको क्या, ये यहाँ से नहीं बनेगा, ये वैल्यू आपको क्या हो गई, जीरो हो गई, तो एक्स का value minus B upon two A. ये देखिए एटीन नंबर क्वेश्चन में क्या बोला है कि x प्लस टू और x माइनस टू की इक्वल टू फाइव है के मूल्य निम्नलिखित कौन से होंगे। देखिए पहली बात कि इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। हाँ, तो नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन नंबर एटीन है वह है कि which of the following are the roots of x plus two x minus two equal to five. कहने का मतलब है कि इसको पहले आप सॉल्व करिएगा तो क्वाड्रेटिक बनेगा, उसके बाद फिर हम फैक्टराइज कर कर निकालेंगे तो कौन सा रूट्स होगा। तो हम इतना कौन करेगा, इतने में हमारे पास वक्त है, हम क्या करेंगे इस ऑप्शन को उठाकर पुट कर देंगे। देखिए और पैसे हम कैसे हम ऑप्शन को रखकर सेटिस्फाई करा रहे हैं, आप लोग भी सीख लीजिए। यहाँ एक का पहला ऑप्शन सेटिस्फाई कराएँ, यहाँ यहाँ कितना है टू है, अगर मैं यहाँ एक जगह पर टू रखता हूँ तो ये जीरो बन जाएगा, इसलिए ये जीरो इसको भी जीरो बना देगा तो हमारा फाइव नहीं आ पाएगा, क्योंकि इधर भी सॉल्व करने पर फाइव आना चाहिए, तो ये नहीं हो पाएगा। इसको आते हैं थ्री उठाकर यहाँ पुट कर दो तो थ्री प्लस टू कितना हो गया फाइव, यहाँ रखेंगे थ्री तो थ्री माइनस टू कितना हो जाएगा वन, यानी कि फाइव में वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव आ जाएगी, यानी ये सेटिस्फाई कर रही है थ्री। फिर ये माइनस थ्री रखेंगे, यहाँ पर माइनस थ्री रखेंगे तो माइनस थ्री प्लस टू, फिर यहाँ रखेंगे माइनस थ्री माइनस टू, तो ये हो जाएगा माइनस वन, फिर इंटू ये हो जाएगा माइनस का फाइव, इसको गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा फाइव, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगी, ठीक है। एक ट्रिक ट्रिक ये भी है कि अगर लगता है कि वक्त लगे तो हम लोग ऑप्शन को सेटिस्फाई करा सकते हैं, ठीक है। ये कोई आपसे गलत कोई नहीं काटेगा क्योंकि केवल ऑब्जेक्टिव है, कोई सब्जेक्टिव है नहीं कि हमको बना के दिखाना होगा।
उन्नीस में बोला है यदि किसी, हाँ सोलह में नहीं, उन्नीस में बोला है कि if six and minus two be the zeros of quadratic polynomial. देखिए सिक्स और माइनस टू इस पोलिनोमियल का जीरोज है, तो इसमें दो अननोन क्वांटिटी, क्वांटिटीज हैं बी और सी, इसका वैल्यू हमें निकाल देनी है। हम क्या करेंगे, एक बार क्या करेंगे, अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू, मतलब अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, माइनस बी बाई ए होता है, माइनस बी बाई ए, और अल्फा इंटू बीटा कितना होता है, सी बाई ए। चलिए तो ये फार्मूला से हम बना लेते हैं। अल्फा और बीटा ये दे चुका है, ये मान लेते हैं अल्फा, ये हमारा बीटा है, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो छः में से दो घट जाएगा, तो कितना हो जाएगा, छः में से दो घटेगा तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए भाई हमने जोड़ किया तो चार आया, और यहाँ से हम बी का वैल्यू निकालेंगे, बी का माइनस में केवल बी है और ए का मान रखेंगे तो यहाँ ए कितना है, वन है, तो ठीक है, तो यहाँ वन रखो या मत रखो, तो बी का वैल्यू हो जाएगा माइनस चार। तो माइनस चार दो ऑप्शन, दो चीज़ें में आ रही है, एक बी में आ रही है, एक डी में आ रही है। इसका मतलब लग रहा है कि हमें ए भी निकालना है, तो सी भी निकालना होगा, तभी जाकर चलिए यहाँ से सी निकालेंगे, इन दोनों को गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का बारह और सी बाई ए, तो सी आपका कितना है, सी ए है, और नीचे वन लिख दो तो कितना हो जाएगा, माइनस का बारह, तो सी का वैल्यू हो जाएगा माइनस का बारह, तो माइनस का बारह ये दिया तो डी बन जाएगी। बीस में क्या बोला है, बीस में बोला है कि which of the following is a linear polynomial, जिसकी घात, जिसकी डिग्री वन होती है वही लीनियर होता है। तो ये देखिए यही हमारा लीनियर हो जाएगा, ये नीचे चला गया ये रहा ही नहीं, ये भी नीचे चला गया डिग्री तो ये भी नहीं है, ये भी नीचे चला गया तो ये भी नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी वन में, ट्वेंटी वन में है कि the maximum number of zeros of a cubic polynomial. देखिए क्यूबिक का मतलब होता है तीन, ठीक है, क्यूबिक पोलिनोमियल का जीरोज की संख्या कितना हो सकती है, तो तीन ही हो सकती है, तो option number C. The sum of the zeros of the polynomial, देखिए इस क्यूबिक पोलिनोमियल का जीरोज क्या होता है, यानी कि क्यूबिक पोलिनोमियल में कौन को जीरोज होते हैं, तो तीन गो, ठीक है, अल्फा बीटा और गामा, ठीक है। तो alpha plus beta plus gamma का जो वैल्यू होती है माइनस बी बाई ए होता है, तो इस केस में एम स्क्वायर से जो गुणा करता है वो माइनस बनता है, ठीक है, तो माइनस माइनस बनता है मतलब बी बनता है, माइनस फार्मूला में माइनस है तो माइनस बी का वैल्यू है माइनस थ्री, तो ब्रैकेट लिख कर माइनस थ्री, और फिर ए का मान कितना है, तो यहाँ देखिए ए का मान वन है, यहाँ वन डालेंगे तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा थ्री, यानी सम ऑफ द जीरोज मतलब क्या, शून्यांकों का योग कितना आ गया थ्री, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सी। देखिए इसमें विवेचक निकाल देना है, मतलब इसका डिस्क्रिमिनेंट निकाल देना है, तो डिस्क्रिमिनेंट का फार्मूला होता है क्या, बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, ठीक है। अब आते हैं, ये जहाँ आपका बी हो गया, बी का स्क्वायर माइनस का फोर इंटू ये आपका ए हो गया ए, और यहाँ पर जो होता है सी सी, ठीक है। तो बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, कौन सा ऑप्शन है, बी स्क्वायर माइनस का फोर, यहाँ देखिए यहाँ, यहाँ गलती हुआ है, यहाँ एक जगह पर कितना है बी है, ठीक है, यहाँ एक जगह पर कितना है बी है, तो B square minus four B C होना चाहिए, ठीक है। B square minus four B C तो कौन दे रहा है, B square minus four A C है, बी सी स्क्वायर ये भी नहीं है। अगले ऑप्शन में देखते हैं, यहाँ पर है B square minus four B C यानी सी हो जाएगी। यहाँ देखिए चौबीस नंबर में ये भी हम ऑप्शन सही बनाएंगे। बोला है कि x में से y को घटाइएगा तो दो आएगा और x और y को जोड़िएगा दस आएगा। तो चलो भाई पहले x है फिर y है, चार में से दो घटाएंगे दो आएगा, छः में से चार घटाएंगे दो आएगा, पाँच में से तीन घटाएंगे दो आएगा, सात में से पाँच घटाएंगे, तेरे का सर आ गया क्या, खैर कोई बात नहीं, जोड़ दस आना चाहिए। तो चार दो छः यानी चार और दो को जोड़ेंगे तो छः आएगा, तो ये नहीं होगा, छः और चार को जोड़ेंगे तो दस आएगा, ठीक है। तो चलो ये हमारा एक ऑप्शन बन रहा है। पाँच और तीन को जोड़ेंगे तो आठ आ जाएगा, लेकिन हमें दस चाहिए, सात पाँच जोड़ेंगे तो बारह आ गया, यानी ये ऑप्शन बन गया। पच्चीस में देखिए पच्चीस तक ये क्वेश्चन किया जाएगा, वीडियो बहुत लेंदी होने की वजह से नेक्स्ट पार्ट इसका हम वीडियो डालेंगे। बोला कि फाइव ए बी तथा ग्यारह समानांतर श्रेणी है, मतलब ए पी में है कौन ये, तो आपका ए प्लस बी का वैल्यू निकाल देनी है। तो आइए सीखते हैं कैसे बनाना है। सबसे पहली बात कि फाइव ए बी और इलेवन, ठीक है, ये सारे के सारे किस में ए पी में, ए पी में है तो समानांतर ए पी में है तो कॉमन डिफरेंस क्या होता है, सार्वांतर क्या होता है, सेम होता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ए में से फाइव को सब्ट्रैक्ट करेंगे, फिर क्या करेंगे यहाँ से भी सार्वांतर निकालेंगे, ग्यारह में से बी को सार्वांतर निकालेंगे, यहाँ से सार्वांतर निकाल लिया, यहाँ से सार्वांतर निकाल, बराबर कर लिया, ठीक है। तो माइनस बी को हम इधर ले आएंगे तो ए प्लस बी और माइनस फाइव को उधर लेकर जाइएगा तो कितना हो जाएगा, माइनस फाइव को उधर लेकर जाइएगा तो एलेवन प्लस का फाइव, तो ए प्लस बी का मान हो गया कितना, ये हो जाएगा सिक्सटीन, तो ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसका ट्वेंटी सिक्स नंबर आपको बता देना है, ठीक है, कि कौन सा इसका सार्वंतर होगा, आप कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं, ठीक है।